ऐसा होता है कि हम हर बार शॉपिंग नहीं कर सकते हैं, हर बार कपड़े हम परचेज़ नहीं कर सकते हैं, हर बार हर बार शॉपिंग करना पॉसिबल नहीं होता है और ख़ासकर WEDDING की बात आती है तो हम सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे दिखना चाहते हैं, प्यारे लगना चाहते हैं, सबसे अलग दिखना चाहते हैं। तो गाइज़ हर बार पैसा इन्वेस्ट करना पॉसिबल नहीं होता और बात किसी दूर के रिश्तेदार की शादी हो तो फिर हम सोचते हैं कि जो हमारे पास है उसी से हम काम चला लें और पैसा इन्वेस्ट करने के बजाय कुछ और, किसी और चीज़ में हम पैसा लगा लें। सो गाइज़ हेलो कैसे हो आप सभी? आ, मेरे इस चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कुछ hacks जो कि फ़ंक्शन से रिलेटेड है और आप इसे WEDDING में इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी गेट टुगेदर में इस्तेमाल कर सकते हैं, बात चाहे बर्थडे का हो चाहे किसी शादी फ़ंक्शन का हो, ये hacks हर जगह आपका काम करता ही है। और आज मैं आप लोगों के साथ बहुत सी इंटरेस्टिंग सी जो है hacks शेयर करूंगी और ये hacks आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है, हेल्प करेगा बहुत ज़्यादा अगर आप इस इन सारे hacks को ट्राई करते हो। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
मेरे चाचा के, ताई के, बुआ के लड़की के लड़की की दूर के रिश्तेदार की शादी है, मुझे वहाँ पे जाना है। और ये मेरे पास एक स्टाइलिश कुर्ती है और ये कॉटन की कुर्ती है, काफ़ी लॉन्ग है। और हल्दी की रस्म के लिए मैंने इस कुर्ती को चूज़ किया है ताकि जिस दिन हल्दी हो मैं इसको पेयरअप कर सकूँ। बट इसमें प्रॉब्लम है कि ये बहुत ज़्यादा लूज़ है और ये मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है और मैं इसको फिटिंग अभी नहीं करा सकती हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम की प्रॉब्लम है। फिर मैं यहाँ पे क्या करूँगी गाइज़, यहाँ पे मैंने अपने एक पुराने ड्रेस का बेल्ट लिया है, इसको मैं अच्छी तरीके से यहाँ पे टाई कर लूँगी ताकि ये अपने फिटिंग में आ जाए और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगे। तो इस तरीके से मैं इस कुर्ती को स्टाइल करने वाली हूँ हल्दी की रस्म के लिए। और अगर आपके पास इस तरीके की पुरानी कोई कुर्ती है, पुरानी भी नहीं, और इस टाइप की कुर्ती अगर है तो आप उसको कई तरीके से स्टाइल कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे अट्रैक्टिव दिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपने एक पुराने बेल्ट के साथ इसको काफ़ी अच्छे से स्टाइल किया है। तो आप भी ये hacks ट्राई कर सकते हैं, ये hacks जो है वर्क करता है। तो अभी मेरे गला बहुत सुना है और फंक्शन है, जहाँ बात आती है शादी की तो वहाँ पे हमें कुछ ज़्यादा ही तैयार होने का मन करता है। तो यहाँ पे मैं लूँगी एक ट्रेंडी सा अपना एक नेक पीस जिसे मैं इसके साथ वेयर करूँगी, तो और भी ज़्यादा अच्छा एक लुक निकल कर आएगा और काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में भी। तो मैं इसको यहाँ पे पेयर कर रही हूँ। तो देखा, एक नेक पीस मैंने क्या वेयर किया, उसके बाद कितना एक अलग लुक आ रहा है। कोई नहीं कहेगा गाइज ये कुर्ती फिटेड नहीं है और इसकी फिटिंग सिर्फ एक बेल्ट लगाने की वजह से बहुत ही अच्छी एक फिटिंग आ गई है, आप देख पा रहे होगे। और सेकंड डे आता है मेहंदी की रस्म तो अब मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है और मार्केट में शॉपिंग करना पॉसिबल नहीं है इस समय मेरे लिए। और घंटा भी मेरे हस्बैंड एक ढेले का भी पैसा मुझे नहीं देंगे क्योंकि पिछले महीने उन्होंने बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा किया है। तो देख सकते हैं मैंने एक अपनी कुर्ती से ही एक DIY जैकेट बनाया है और इसको इसको भी मैंने मिरर वर्क से कंप्लीट किया है ताकि ये मेरे कुर्ती के साथ मैच हो जाए। तो मेहंदी की रस्म के लिए मैं ये वाला इसके ऊपर जैकेट डालूँगी। तो गाइज़ इससे किसी को भी नहीं पता चलेगा कि जो मैंने हल्दी की रस्म के दिन पहना था वही मैंने मेहंदी की रस्म के दिन भी पहना है। तो ये मेरा दो लुक हो जाएगा और किसी को भी नहीं पता चलेगा। फ़र्स्ट डे मैं इस कुर्ती को लेगी के साथ वेयर करूँगी, सेकंड डे मैं इस कुर्ती को अपने लॉन्ग स्कर्ट के साथ वेयर करूँगी जो कि मेरे पास ग्रीन कलर का है और ये एक अच्छा मैचिंग एंड कॉम्बिनेशन बन, बनकर आएगा। गाइज इस तरीके के आपके पास अगर ड्रेसेस है ना तो आप भी मिक्स एंड मैच कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो देख सकते हैं मैंने सिर्फ यहाँ पे जैकेट इंक्लूड किया है, बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये मेरा जैकेट अलग से है। ये इसको मैंने फटाफट DIY कर लिया था ताकि सिर्फ मैंने एक अपनी पुरानी कुर्ती को बीच से कटिंग करके कुछ लेसेस, कुछ पॉम पॉम, कुछ मिरर वर्क, कुछ मिरर लेस लगा दिया है और ये काफ़ी ट्रेंडी हो गया। अगर आपको ये लॉन्ग पसंद नहीं आ रहा तो आप इसको शॉर्ट भी कर सकते हो, पिनअप कर, कर सकते हो तो ये थोड़ा सा शॉर्ट हो जाएगा, या फिर हल्की सी इसको फोल्ड करके ना एक छोटे छोटे स्टिच मार दीजिए, सिलाई मार दीजिए, हाथ से ही सिलाई कर दीजिए तो ये बिल्कुल शॉर्ट जैकेट हो जाएगा। आप अगर आपके पास शॉर्ट जैकेट है तो आप शॉर्ट जैकेट भी वेयर कर सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैं इसको ही आपको पेयरअप करके दिखा रही हूँ। सो गाइज़ मैं तो मिक्स एंड मैच बहुत ज़्यादा करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है मिक्स एंड मैच करना। तो गाइज़ देख सकते हैं ट्रस्ट में किसी को भी नहीं पता चलने वाला कि ये मेरे ड्रेस के साथ मैच नहीं करता है या फिर मेरे ड्रेस से अलग आया है। इस तरीके की चीज़ें जो है मैं मिक्स एंड मैच करके पहनती हूँ। आप लोग भी इस तरीके के hacks ट्राई कर सकते हैं, हंड्रेड एंड टेन परसेंट वर्क करता है। आप देख सकते हैं ये मेरी बहुत ही अच्छी सी प्यारी सी, आप इसको चाहे गाउन कह सकते हैं, चाहे लॉन्ग कॉटन की कुर्ती कह सकते हैं। तो इसको मैंने लेगी के साथ वेयर किया है। अभी फ़िलहाल मैं आपको ऐसे ही दिखा रही हूँ कि कैसा लगता है, आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना।
सेकंड hacks में मैंने ट्राई किया है यहाँ पे अपने एक साड़ी के लिए अपना एक क्रॉप टॉप, जो कि मेरे पास इसकी ब्लाउज स्टिच नहीं थी और मेरा बर्थडे था। मेरे पास कोई भी साड़ी का कॉम्बिनेशन रेडी नहीं था जिसको मैं अपने बर्थडे के दिन सेलिब्रेट कर सकूँ। तो ये मेरी नई साड़ी है और मैंने रक्षाबंधन पे मंगाई थी। तो इसको मैंने मिक्स एंड मैच किया है अपने एक ब्यूटीफुल क्रॉप टॉप के साथ, जो कि नेट का है और हाफ़ बाजू है और देखने में भी काफ़ी ट्रेंडी एंड अट्रैक्टिव लग रहा है। तो अगर आपके पास साड़ी का कॉम्बिनेशन नहीं है, अर्जेंट में अगर आपका कोई ब्लाउज स्टिच नहीं है तो अपने आप किसी भी क्रॉप टॉप के साथ मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। तो ये hacks भी जो है वर्क करता है गाइस, ट्रस्ट में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। तो मैंने अपने बर्थडे के दिन अपनी साड़ी के साथ जो है ब्लाउज अपने क्रॉप टॉप के साथ मैचिंग किया था और बहुत खूबसूरत लग रहा था और बिल्कुल भी किसी ने ये नहीं कहा कि ये ब्लाउज़ नहीं है या फिर क्रॉप टॉप है। तो ये मेरा सेकंड hacks है और वर्क करता है। सो गाइस थर्ड hacks में मैंने यहाँ पे लिया है एक अपने साड़ी का पिन जो कि बहुत खूबसूरत लग रहा है देखने में। तो अगर आपके पास भी इस तरीके का कोई डिज़ाइनिंग साड़ी का पिन हो या फिर हेयर क्लिप हो या फिर हेयर एक्सेसरीज हो तो अपने ड्रेस पे इस तरीके से एक खूबसूरत सा डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं और देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। तो ये परमानेंट नहीं मैं बना रही हूँ, ये मैं टेम्परेरी बना रही हूँ और चाहे तो आप इस तरीके से अपने कुर्ती पे अटैच कर सकते हैं और कुछ टैसल लगा सकते हैं, ये कुर्ती और भी खूबसूरत बन जाएगी देखने में। और इसी को चाहे तो आप अपने जूड़े पे भी अप्लाई कर सकते हो, बहुत खूबसूरत लगता है देखने में। और आपका एक हेयर स्टाइल भी बन के रेडी हो जाता है गाइस, ट्रस्ट में ये hacks बहुत ज़्यादा काम करता है। तो मैंने यहाँ पे अपने जूड़े पे भी लगा लिया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। मैं वीडियो शूट नहीं कर पा रही हूँ सही से, इसके लिए सॉरी। तो इसी क्लिप को मैंने यहाँ पे अपने हेयर पे भी अटैच कर लिया है। उसके बाद आते हैं हम फोर hacks के ऊपर। गाइस शादियों में किसके पास इतना टाइम है कि कोई एक घंटा मेहंदी लगा के बैठे, तो मार्केट से इस तरीके का आप स्टिकर ले सकते हो जो कि मेहंदी स्टिकर के नाम से आपको इजी किसी भी कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाएगा। तो ये hacks बहुत ज़्यादा वर्क करता है और काफ़ी देखने में भी अच्छा लगता है। आप इसे दो से तीन बार यूज़ भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ये वाला hacks ट्राई किया है। और अगर आपके पास टाइम नहीं है कि आप घंटों मेहंदी लगा के अपने हाथों में बैठिए या फिर उसको सुखाइए और फिर चढ़ता है कभी नहीं चढ़ता है मेहंदी, तो ये सारी प्रॉब्लम्स होती है। तो इस इस hacks के लिए आप इस तरीके का स्टिकर वाला मेहंदी यूज़ कर सकते हैं जो कि इजी आपको किसी भी कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाता है गाइस, और काफ़ी देखने में भी खूबसूरत लगता है आपके हाथ। और बस कुछ नेल पेंट, कुछ नेल आर्ट, इससे आपका पूरा एक लुक रेडी हो जाता है और आपका टाइम भी बचता है और आप देखने में भी काफ़ी खूबसूरत दिखोगे शादी में।
सो गाइज़ अब आते हैं नेक्स्ट hacks के ऊपर। यहाँ मैंने येलो कलर का नेल पेंट अप्लाई किया है और यहाँ पे मैंने लिया है कुछ स्पार्कल जो नेल आर्ट में आते हैं। ये पूरा सेट आता है तो इस तरीके का आर्ट आप ले सकते हैं। और बस कुछ नहीं करना है, अपने कलर के ऊपर आपको इसको थोड़ा सा छिड़क देना है। ये काफ़ी खूबसूरत एक आपका नेल आर्ट बन के रेडी हो जाता है। तो ये hacks भी वर्क करता है। आप चाहे तो इसको, इसके ऊपर एक ट्रांसपेरेंट नेल पेंट का जो है कोड भी दे सकते हैं। और मैंने कोड नहीं दिया है, मैंने सिर्फ आपको hacks बताने के लिए दिखाया है और काफ़ी खूबसूरत लग रहा है मेरा नेल्स, मेहंदी आप देख सकते हैं, बैंगल्स, पूरा एक अच्छा सा एक लुक एंड कॉम्बिनेशन बनकर आ रहा है जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है गाइज़। ये hacks भी वर्क करता है और आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपको ये hacks कैसे लगे। सो गाइज़ अब हम आते हैं hacks नंबर सिक्स पे। यहाँ पे मैंने हॉट ग्लू गन लिया है और मैं भी ये भी देखना चाहती हूँ कि ये hacks काम करता है कि नहीं करता है। तो यहाँ पे मैंने ग्लू को काफ़ी अच्छे से गर्म कर लिया है और मैं ज़मीन पे इसको निकाल रही हूँ और कुछ इसमें सीक्वेंस ऐड कर दूँगी और इसके बाद जो है इसके इयरिंग्स के एक हुक जो है अटैच कर दूँगी। तो देखते हैं ये हैक काम करता है कि नहीं करता है। और बनने के बाद बहुत खूबसूरत लग रहा था गाइस ट्रस्ट में। तो इस तरीके की दो चार इयरिंग्स आप बना सकते हैं, काफ़ी वर्क करता है ये hacks.
सो गाइज़ मेरा जो ब्लैक वाली साड़ी है उसके कलर कॉम्बिनेशन के लिए आ, मुझे अर्जेंट कहीं जाना है तो मेरे पास ब्लैक चूड़ियाँ नहीं है। आप मेरे बर्थडे के दिन मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई, मे, मेरा जो है बैंगल्स का कॉम्बिनेशन नहीं बन पा रहा था, मुझे ब्लैक के साथ कुछ ब्लू पहन के जाना पड़ा। इट्स माई प्रॉब्लम. तो मैंने क्या किया, अपने पुराने रेड बैंगल्स को लेके इस तरीके से ब्लैक एक्रेलिक कलर कर लिया है। अगर आप इसको वॉश करोगे तो ये अर्जेंटली धुल भी जाएगा, आपके सेम रेड कलर में वापस आ जाएगा। तो अब मैं इसके साथ करने वाली हूँ, आपको बता देती हूँ, अगर अर्जेंट आपके साथ भी ये प्रॉब्लम होगी तो आप इस तरीके का ट्राई कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने लिए हैं कुछ पुराने बैंगल्स और जिसको मैंने फटाफट DIY कर लिया है और मेरे साड़ी के साथ आ, अर्जेंट टाइम पे तो काम आ ही सकता है गाइस। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मेरा एक अच्छा खासा सेट बन के रेडी हो गया है। आप भी ये hacks Try कर सकते हैं और चाहे तो इस ब्लैक वाले पे भी कुछ स्टोन लगा सकते हैं। अगर आपको इसको परमानेंट बनाना है तो वार्निश वगैरह कर देंगे तो ये कलर कभी नहीं निकलेगा। और अगर आपको टेम्परेरी बनाना है तो आप इसको जब वॉश करोगे तो ये अपने एक्चुअल कलर में वापस आ जाएगा। तो देख सकते हैं ये मैंने बहुत ही खूबसूरत सा ब्लैक बैंगल्स बना के रेडी कर लिया है इस तरीके से। और आप देख सकते हैं मेरे जो है येलो सूट के साथ भी ये बहुत ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना ये बैंगल्स का सेट कैसा लगा आप लोगों को। तो मैंने चार चार का ही सेट बनाया है, आप चाहे तो और भी ज़्यादा बना सकते हैं, मैंने सिर्फ इतना ही रखा है। और इसके साथ मैं कुछ स्टोन वाले भी इंक्लूड कर दूंगी तो ये कंप्लीट हो जाएगा। अर्जेंट के लिए तो काम आ ही सकता है। <laughs> और ये आपके हाथों पे बिल्कुल भी कलर नहीं लगेगा, आप देख सकते हो कहीं पे भी कुछ भी नहीं लगा है। तो ये कलर छूटेगा नहीं, जब आप इसको पानी से वॉश करोगे तो ही ये निकलेगा।